हलो मेरे प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप से भी तो दोस्तों आपको पता है हमारा यूनिट सेंट इसøreधा और आपने चंप के पढ़ाई गर पर स्टेडी भी स्टर्ट कर दिया हों किसी टेम का रिजल्ट आने वाला है और स्टर्ट आ करने से पहले प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को कि ब्लाइक चानल को पता लगा सकते हैं कि दिया गया equation wrong है और right है ओके तो दोस्तों अभी तक समझ में नहीं आया आए आपको मैं बोल के आ रहा हूं तभी बताता हूं मैं यह एक्वेशन दिया हूँ है वी वर्ल टू यू प्लस 80 यह एक्वेशन आप लोग सब लोग जानते हो फॉस्त का इनमेटिक वेशन और मोशन वी वर्ल यू प्लस 80 बट ऐसा समझ लो कि आपको किसी ने एक्वेशन यह दिया और आपको ऐसा लग रहा है कि व्लत है लेंगे सबसे बहुत है कि सबसे बढ़े लम्हेंशन अफय दोस्तों जैसे आपको वेलोसिटी का पता है यूनिटीका होता है मिटर पर सेकेंड मिटर मतलब ब्लेंड सेकंड मतलब टाइम तो ल एम टी तो एल आ जाएगा हमारा one mass तो इसके अंदर है निए तो zero और time यहां second divide में है नीचे है तो यह हो जाएगा minus one तो दोस्तों यह होगे हम इसको दे देंगे equation number one अब दोस्तों दूसरा देख लो U अब U को आप लिख लो LMT फिर से LMT ओके दोस्तों अब यह भी velocity होता तो इसका भी वही होगा meter per second meter मतलब length mass तो इसके अंदर होता नहीं है इसके unit में और second T minus one थोड़ा दिखाई नहीं दे रहागा इसको adjust कर लेना यह होगा हमारा second अब दोस्तों हम आते हैं last जो 80 दिया हुआ है A और T तो दोनों के लिए मैं separate बना लेता हूँ L, M, T ओके और यहाँ T के लिए भी L, M, T अगर कोई direct करना चाहिए तो direct भी कर दे पर मैं आपके लिए कर रहा हूँ इसलिए मैं ऐसे अलग-अलग कर रहा हूँ चलो पहले मैं लिग देता हूँ acceleration acceleration का unit क्या होता है meter per second square दोस्तों अगर unit याद हो न तो आप dimension अराम से निकाल सकते हो जिसको याद नहीं होगा मैंने dimension करवा दिया है जाके देख ले meter per second square तो meter दोस्तों क्या होता है meter बताओ पता है फटा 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 तो length होता है हम acceleration की बात कर रहे तो meter length होता है mass तो hand इसके अंदर तो यह 0 हो गया और second square मतलब यह हो गया 10 minus to q second divide में अब time यह length 0 M0 time कितना 1 है तो 1 मैंने लिग दिया दोस्तों अब मैं इसको एक साथ ले लेता हूँ LMT LMT अब दोसों indices के rule के करण आपको पता है अगर base same है सेम है तो उपर वाले power क्या हो जाते प्लस हो जाते 1010 कितना जाएगा 10000-1-2-1-2-1-2-1 दोस्तों कितना बचेगा बोलो-1 तो यह दे दो equation number 3 अब देश्तों ध्यान से देखो left hand side और right hand side सही है कि नहीं V देखो L1 M0 T-1 सही L1 M0 T-1 यह भी L1 M0 T-1 तो दोस्तों तीनों equation देखो तीनों equation की value सेम है तो इससे हमें पता चलिए left hand side equal to right hand side और हमारा जो equation दिया गया equation क्या है सही है दोस्तों from 1,2 and 3 from 1,2 and 3 L लिख लेता हूँ इसका क्याता है हमारा L1 M0 T-1 equal to U U का भी दोस्तों वही है L1 M0 T-1 ओके आगे क्या प्लस और 80 का हमने direct निकाल 80 का है L1 M0 T-1 तो दोस्तों अगर चेक करोगे आप चेक करोगे तो तो तीनों का सेम ही आया तो आज लास्ट में लिख दोगे यू इक्वल वी इक्वल टू यू प्लस 80 के प्रूफट हैंस प्रूफट हमने बता देंसाइड इक्वल तो तो हमारा दोस्तों फॉस्त हमने यूज फाइंड करके दिखा दिया आइधिंग आपके लिए सिंपल होगा और यह हवाय चल रही है दोस्तों मौसम थोड़ा अच्छा कर दिया है तो बढ़ते दोस्तों नेक्स एक एक करके मैंने दिखा दिया और क्लासेस में तो बहुत सारा करवाएंगे दोस्तों अभी तो हम यह लाइव करवार हैं अगर इसकों पे किसी को प्रॉब्लम है तो हमसे कॉन्टेक्ट करें तो चलो चल मैं नहीं अतलि पॉड़ा इस समझ है मुझे पता है मैंने एक ग्रalnya के तुन अपन जिए यह और सुना हुआ है उस समय आप टाइम पिरेजाओ ऑप से देना देना नहीं हैं दोस्तों ये तो मैंने ऐसी आपको फार्मुला लिखे दिए कि सिंप τेईूलेशियोर की ओकट पर बंडोलों को यह होता है इसे आपको पहलेना आप लिखना क्या है कि पृट्फ ट्रीयोर्जूट्सिंप यहां गर्ट यहां देखना चाहेँ आपको यहां देखनाओ आपको तो यहां स भीट इनी रिलेशन स्क्राइट से आहेटाशन गए पाता चल गया हमें solve करके बताना कि ऐसा आ रहाएकि नहीं आ रहा है यह हम यूज करेंगेगे डानिसल इनलसीस का यूज करके हम फाइंड करेंगे कि यह रिलेशन हमारा रहा ही नहीं आ रहा है तो लिखते हैं लेट अस लेट एस डिराइवड दो रेलेशन बिट्विन विट्वेंग लिए टी एल एंट जी ये तिनों का दीका ये दोनों के साथ क्या फाइंद करना तुमाइशे लिखुंगा हमेशा ऐसी जैस्फे दोस्तों करवारों ऐसी करना जिसका रिलेशन है वैसी रिलेशन ऐसे फाइंड कर ना टी इस डियारिकली प्रोपॉर्षन्ट 2 अब हमें रिलेशन फाइंड करना है दोस्तों तो यहां एक को इदर दीखने कि अच्छे से मैं यहां लिपता हूं टी डार्टी प्रपोशन्ट टू एल ओफ उपर ए ले लो और दूसरे के साथ भी जी के साथ भी रिलेशन फाइंड करना उसको क्या ले लिए हमने बी ले लि एसी रखता हूं जब भी प्रोपर्शनल का साइन लगा हटाता हूं तो इक्वल और के लगता है तो दोस्तों अब और यह जो एल और ए है यह एसी मैं रखता हूं यह मेरा ए है क्योंकि मार गई है स्केश्में मोटा चल रहे है तो आपको पता नहीं चल रहा हो तो ध्यान अब दोस्तों मेरा ऐसा मिल गया आप मैं दे देता हूं इसको इक्वेशण नंबर 1 उन और आप मैं सबका डाइमेंशन लिख हूंगा इसको लिखने की जरूत नहीं बस इसको हमने के लिखा है क्योंकि यह कभी चेंज नहीं हो सकता अब दोस्तो ल, M, T, G भी दोस्तो एक्स जी सॉरी पहले L है तो L के लिए हमारा क्या हो जाएगा L हमारा लेंथ है यह 1 हो जाएगा बाकी क्या हो जाएगा दोस्तो 0, 0 और यहां उपर क्या लिखा हुआ है इसके उपर A तो यहां मैंने A लिख दिया अब आगे इसके बाद G है दोस्तो यहां जगा नहीं है मैं नेचे लिख दियता हूँ जी, same to same, दोनों के बिशे मुल्टीप्ला है है, हां, दोस्तो, तो, LMT, LMT, और यहां मैंने उपर कहा लिख दिया, B, लिखा, अब G मतलब क्या होता है, दोस्तो, acceleration due to gravity, and acceleration due to gravity का भी दोस्तो, जो unit होता है, वो क्या होता है, meter per second square, meter per second square ही होता है, तो दोस्तो acceleration due to gravity का जो unit है वो भी मीटर पर सेकेंड स्क्वेर होता है तो मीटर मतलब length ओके अब mass क्या हो जाएगा 0 और second क्या हो जाएगा time क्या हो जाएगा minus 2 ओके ऐसा हमें मिल गया अब दोस्तों आगे मैं क्या करूँगा ध्यान देना कि अब जीरो कि एम जीरो कि टीवल इक्वल है अब दोस्तों यह के को पता है आपको इंडाइस के रूल में आपने पढ़ा हो एक को मैं एक के साथ multiply कर दूँगा यह हमारा जाए ल ए यह हमारा हो जाएगा जीरो इंटू ए जीरो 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 एंटू ए जीरो ए जीरो ओके आगे multiply अब बी बाले का कर लूँ मैं भी बन जाथ भी यह चाए टी माइश टू टो बी ओके अब यह मिल गया दोस्तों अब दिहान देना अच्छे से अब यह मैं लिक लेता हूँ L0 फिर से M0 T1 अब दोस्तों यह दोनों को मैं एक साथ ले लेता हूँ क्योंकि indices का rule आपको पता है अगर variable अगर बेस सेम है तो power क्या हो जाता है प्लस हो जाता है तो दोस्तों A plus पहला वाला क्या हो जाएगा A plus B पहला हमारा क्या हो जाएगा L A plus B यह देखो power जेम है तो दोनों क्या हो जाएगा A plus B और दूसरा तो 0 ही दिया हुआ होआ है तो 0 ही लिखेंगे और तीसरा दोस्तों 0,0 चलो ऐसे इधर करके दिखाता हूँ ये 0 है ये क्या है 0 PLUS 0 PLUS MINUS 2B तो ये क्या हो जाएगा T MINUS 2B T MINUS 2B T MINUS 2B अब दोस्तो AK को हम EQUATE करेंगे AK के RELATION को पहले सबसे पहले B को ले ले लेते हैं ये वाले को इसके साथ EQUATE करेंगे T की VALUE इस वाले के साथ EQUATE करेंगे MINUS 2B minus two equal to कितना दोस्तो one तो b equal to तो b equal to दोस्तो नो कितना आजाएगा minus one upon two कितना आजाएगा minus one upon multiply invalid यह, यह दूरों के फिशे multiply तो minus two divide में आगया अब यह मत भुणा स्थär minus two equal के side गया तो plus two हो गया यह दोस्तो multiply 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 equal के साड़ा तो divide में तो b की value मिल गई अब दोस्तों हमें किसकी value निकालने a plus b a plus b equal to क्या दिया हो हमें a plus b इसको देदो आप equation number 2 देदो अब ध्यान दो a plus b a plus b equal to क्या है दोस्तों 0 l की value a plus b देखो a plus b equal to 0 अब दोस्तों b की value हमारे पास already है b कीतना है हमारे पास minus 1 by 2 equal to 0 minus 1 by 2 equal to 0 अब minus 1 दोस्तों equal के उसर जाएगा minus 1 equal के उसर जाएगा तो क्या होगा plus 1 यह हो जाएगा हमारा 1 by 2 यह हो गया हमारा equation number third equation number third अब ध्यान से देखना दोस्तों ध्यान लगा किक दम अब हमें a की value a की value 1 by 2 अब हम put करेंगे put values of a and b in equation first value of a and b equation first पूट कर देंगे a और b की value आगे तो a और b की value हमें यहाँ क्या था t equal k l a की value कितनी आई दोस्तों 1 by 2 और g b की value कितनी आई दोस्तों minus 1 by 2 तो दोस्तों आपको एक चीज और बता देता हूँ 1 by 2 मतलब square 1 by 2 मतलब क्या होता है 1 by 2 मतलब क्या होता है square root होता है तो और यह minus 1 by 2 होता है g कहाँ चला जागा नीचे और यह l कहा रहेगा उपपर तो अगर मैं 1 by 2 को हटा देता हूँ सो 1 । दो हमाय बंगा स्क्वायरूट दोके 1-2 को हटा दिया ये उप्पर और ये इसका नेगेटिव है नीचे अब देख HEY जो मैंने आघ चेंज नहीं हो त değil तो और YouTube के साहट रिलेशन पता चलिए तो दोस्तों आपको इसको घर पे अच्छे से प्रैक्टिस करना है और एक्जाम के टाइम इसी समको इसी एक्जाम्पल को एक्जाम में सेम लिख दे रहा है कोई कुछ भी गलत नहीं दोस्तों सेम यहां देखो कि हमने सबसे पहले टी और दोनों का जी है तो मतलब नहीं हैं कि गुसका एंसर-डोगोफ नहीं है P की value को equate किया तो minus 2B equal to 1 तो हमें P की value मिल गए B की value मिल गए L को equate किया L की value को equate किया तो A plus B equal to 0 है तो B की value already दिया इससे हमें A और B दोनों की value मिल गए हमें तो A और B की value निकाल नहीं थी A और B की value निकाल गए तो हमें relation पता चला अब चलते थर्ड यूस लास्ट यूस की तो दोस्तो चलो करते हैं घाल से आपको समझ में आ जाए दोस्तों मालो आप मुझे यह बताओगे कि वर्क का वर्क का जो एसा यूनिट क्या होता है वो होता है वर्क का ऐसा यूनिट ऑफ वर्क एसा यूनिट वर्क का क्या होता है दोस्तों जूल होता है और सीजियस यूनिट ऑफ वर्क क्या होता है क्योंकि एनर्जी एनर्जी का भी होता है वर्क का भी होता है तो एसा यूनिट ऑफ वर्क क्या है जूल है और सीजियस यूनिट ऑफ और भी सीजियस यूनिट ऑफ वर् तो हमें क्या find करना है हमें find ये करना है कि one one joule equal to how much अर्क प्वेट जैसे हम यहां बोलते हैं one meter equal to hundred centimeter one meter equal to hundred centimeter यह हमें पता है कि one meter equal to कितना और दोनो दोनो लेंथ की दोनो सेमी फिसिकल कॉंटिटी है यहां conversion इसका यूज करता हूं तो दोनों वर्क का ही यूनिट है बट वन जूल इक्वल टू सीजियस में उसका कितना होगा कितना कर सकते हैं वर्क का दाइमेंशन याद होगा वर्क का डायमेंशन एगर याद होगा तो ही कुछ कर सकते है वर्क क्या था यह लिखा रहा हूं दोस्तों दिस्टेस मतलब एक तरद से लेंथ हो गया वर्का यूनिट आपको पता है वर्का फॉर्का फॉर्मिला आपको पता है एक तुर्स इंट्सक्राइब होता है तो इस यह मैं अली कि लिए लोग के लिए घ्रविया तो यह मैं यह ह AirPods यहां व ली लिखंगा तो मैं इसका ढाम क्glass लिखता हो यह दियान दो अच्छे से तो डाइमेंशन ओफ वर्क वर्क का ए जूल यूनिट होता था डाइमेंशन मैंने ये लिखा M1 और के L2 T-2 ओके आगे X अर्क भी दोस्तों अर्क भी वर्क का ए यूनिट है तो M1 L2 T-2 अब दोस्तों अगर मैं ऐसे सेम रखूंगा तो दोनों तो सेमी चीज का सेमी फिजिकल का यूनिट है तो दोनों साइट से क्या होगा तो मैं दोस्तों इसको क्या ले लूँगा और इसको ले लूँगा मैं तो अगर दोनों साइट की चीज़े क्या होगा तो मुझे पता चल जाएगा यह यह अर्क है थोड़ा लग हो गया अब मुझे एक्स फाइंड करना है क्या फाइंड करना है तो यह दोनों इसके साथ मल्टीपला है तो किस उज्ट डिवाइड में दोस्तों यह अर्क है यह सीजियास यूनिट है सीजियाज आपको पता न संटीमीटर कि आपने सुना ओगा घ्राम सी जी एस सेंटिमेटर ग्राम एन सेकेंड तो दोस्तों यह दोनों इसके साथ क्या रहा है मल्टीपला है यह मल्टीपला है जब इस साइड आएगा तो किसमें चला जागा डिवाइड में तो इस साइड अल्रेडि दोस्तों क्या है मैं लिखता हूँ M1 यह 1 L2 T-2 अब यह पहला वाला इसले मैंने 1 लिख दिया और दोस्तों यह डिवाइड में आया M1 L2 T-2 और यह CGS से इसले मैंने नीचे 2 दे दिया दोस्तों अब दोस्तों मैं एक एक करके ले लूँगा दोनों को M1 अपन M2 कितना दिया दोनों का 1 1 पॉवर है तो दोनों का पॉवर 1 है 1 लिख दिया आप दूस्तरा दोस्तों L1 अपन L2 दोनों का पॉवर क्या है दोस्तों 2 common लिख दिया मैंने तीस्तरा T1 upon T2 तो इसका मैंने क्या लेख दिया minus 2 minus 2 sorry phone बज रहा था अब दोस्तों मैंने ऐसे find कर लिया अब को पता है नीचे वाला जो था ये देखो जो नीचे आया था जो नीचे आया था हो क्या हो था CGS unit था तो बताओ मास का CGS unit मास का जो CGS unit होता है मास का CGS unit क्या होता है gram होता है क्या होता है दोस्तों gram याद रखो मास का CGS unit क्या होता है gram तो मैं नीचे लिख दूँगा ग्राम और SI unit of SI unit of mass क्या होता है kg SI unit क्या होता है मास का kg तो मैंने kg लिख दिया हम और इसको ऐसी लिख ढूनाँ अब आख सान wod नर्फ जétais उनिटाफ लेंथ इसीजे उनिटाफ लेंथ-श्र्ट रेंथ Democrat लीय। हाता है centimeter और ऐसा उनिट ओफ लेंद हमारा क्या होता है meter क्या होता है अब दोस्तो लास्ट टाइम का तो सेमी होता दोनों क्या होता है सेकेंड सेकेंड ऑफ है माइस टू ओक है द्यान देना दोस्तों सीजर यूनिट करें आपसी सब्सक्राइब और यहां से ध्यान देना दोस्तों मुझे अगर मुझे केजी को ग्राम में करना है केजी को किस में करना है ग्राम में करना है तो वन केजी को टू कितना ग्राम होता है तो वन केजी को टू कितना होता है थाउजन ग्राम तो मैं केजी के जगा पर ऐसे भी लिख सकता हूं दोस्तों थाउजन ग्राम तो मैंने इसे लिख करें अब दूसरा स्दूर उपएटिंटिर में कन वर्ट करना तो स्विंतर तो मैं अगर ऐसे लिखोंगा तो भी चलेगा वहां मिटर पर हंड्रेट सेंटिमीटर सेंटिमीटर से यह मीटर के जगा पर मैंने क्याना लिए Oui यह मीटर में करना पड़ेगा तो बश्य यह वन कुछ नहीं दिया मतलब वन कितना सेंटीमेटर को 100 संटीमेटर और नीचे वाला सेंटीमेटर ऐसी लिख दिया दूस्तों मैंने और उपड़ 2 है तो यह मैं 2 इंटू ड़स तो यह दोनों क्या होगे सेकेंड सेकेंड कैंसल मतलब यहां 1 बचा 1 रेस 2 माइनस 2 ओके दोस्तो अब ध्यान दे रहा है जीम जीम कैंसल सेंटीमिटर सेंटीमिटर कैंसल अब आगे बस यह बचाना 1000 को रेस 2 ओन करूंगा तो इसका एंसर वही आएगा और 100 का स्क्वाइर दोस्तो आपको थमें नहीं है इसको मैं लिएता का 100 इंटू 100 का स्क्वाइर दोस्तों 100 इंटू 100 अब टोटल लिख लो दोस्तों 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 तो दोस्तों डारेक्ट आप इसको ऐसे लिख सकते 10 रस तू 7 1 2 3 4 5 6 7 ओके तो एक्स की वैल्यू दोस्तों क्या आगे इसको दे दो आप एक्वेशन नमबर बन और अच्छा हो जाएगा और यह हो गया हमारा एक्वेशन नमबर 2 अब दोस्तों एक्स की वैल्यू क्या आग एक्स के जगा पर क्या जागर टेन रस टू 7 और ओके दोस्तों देखो अब आपने यह पढ़ा था नाइंट में आपको आयदा पूट करने तो हमने वैल्यू निकाल दी वन जूल इकवल टेन रस टू 7 कितना था अर्ग होता है तो इस तरह दोस्तों अब बहुत सारी फिज कर दोस्तों याणो कर दोना क्या दान लिए यहां ओक टेशन से होगा तो पर मैंने अलग कи दोंसेंन नहों जोगा इसलिए लिए इस वाले SI वाले को 1 दिया, CGS वाले को 2 दिया, फिर दोनों के बीचे मल्टीप्ला हो रहा है तो मैंने इसको डिवाइड कर दिया दोस्तों, फिर होने के बाद MM को साथ में रखा, LL को साथ रखा, TD को साथ रखा, फिर M upon M, मतलब कि एक, यह हमारा नीचे वाला CGS में दोस्तो तो Mass of CGS GM होता है, और Mass of SI क्या होता है, Mass of SI क्या होता है, केजी होता है, Length क्या होता है, CGS सेंटीमेटर होता है, और Length SI क्या होता है, मीटर होता है, Length, दोस्तों हमारा, जो Length, स्वारी, Time, जो होता है, दोनों सेगेंड होता है, CGS और SI क्या होता है, सेगेंड होता है, तो द अपके एक्वालराइड रहाँ आपको पता है उन्रेस्ट्वाइड होता है तो मैंने यह मतलब ने सेवन लिखाने मैंने अब यह हंड़ेड का स्क्वाइर करूं गा तो हंड्रेड हंड्रेड टू टाइम मैंने डायरे की लिग दिया तो वन टू टोटल जिरो काउंट किया जिरो कितना होगे सेवन और असकर तो बस यह याद रखना इनो यूस आज ही कर लिए प्लीज घर पे बैट के अच्छे सा प्रैक्टिस कर लो क्योंकि एक्जाम में आने व बाज बाज बाए बाई